तो दोस्तो यह है Hyundai Venue, Hyundai की तरफ से एक सब 4 मिटर कॉम्पक्ट SUV और यह आप इसका SX वेडियों देख रहे हैं 1.4 लिटर डीजल इंजिन के साथ इस वीडियो में मैं आपको इसके on-road pricing क्या features है क्या specifications है और top and SX optional से इसमें क्या difference है मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ पता नहीं कुछ शिश करूँगा तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है बरसित और आप सभी का सोगत है मेरे चैनल में और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो आप मेरे को subscribe करके मेरा मरोल भी बढ़ा सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप like और share ज़रू करें साथी साथ मेरे social media links इसको भी आप ज़रूर करिये Instagram और Facebook पेज कर लिंक आपको मेरे description box में मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात करतें इसके front profile की तो front से ये गाड़ी काफी ज़्यादा muscular और stylish लगता है front से ये variant बिल्कुल identical है SX optional जैसे bumper का lower end में silver finishing और skid plate design के साथ आता है जो की इस गाड़ी का look काफी ज़्यादा muscular और enhance करता है अब front grill की बात करें तो 3D radiated grill design मिल जाएगा chrome inserts के साथ जो की बिल्कुल identical है SX optional जैसा है और इस variant में भी आपको SX optional के जैसे ही projector headlamp setup देखने को मिल जाता है with daytime running LEDs साथी साथ इसमें आपको projector fog lens भी देखने को मिल जाते है अब दोस्तों बात करते है wheels and tires की तो इसमें SX optional जैसे ही 16 inch के diamond cut alloy wheels मिल जाते है जो की 215 by 16 के radial tubeless tires के साथ आते है अब देखते इसके side profile की तरफ तो wheeled arches पे door के lower ends पे हर जगे lower body parts पे आपको plastic ladding देखने को मिल जाती है जो की इसके issueish look को काफी जादा enhance करता है all over साथी साथ ORVS में भी इसको dual tone effect दिया गया है LED turn indicators भी इसमें integrated है और ये electrically adjustable और foldable भी होते है अब इसकी चत की तरफ देखे तो आपको silver finish में roof rails देखने को मिल जाता है जो की काफी साथ stylish लगता है हाला कि कोई floating roof design नहीं मिलता है इसमें आपको अब SX और SX optional के side profile में main difference आपको इसके door handles में देखने को मिल जाएगा इसमें आपको body color door handles मिलते है बजाए chrome door handles के और इसके driver side door handle में आपको request sensor भी नहीं मिलता है अब दोस्तों चलते हैं इसके rear profile की तरह बाइद बाइद दोस्तों आपको Hyundai venue का exterior कैसा लगा आप ज़रूर comment section में comment करके बताएगे just comment down below सबसे पहले इस गाड़ी की tail light की बात कर लेते हैं तो all led tail lamp मिल जाएगा आपको इस एक optional जैसा बाइद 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 इसके नीचे के वेरियंस में आपको regular tail lights मिलेंगे और यह रहा इसका reverse light जो की आपका reflectors के साथ देखना को मिलेगा बाकी rare bumper में भी dual tone coloring का इस्तेमाल किया गया है और यह रहा parking sensor बीच में इसका rare parking camera और साथ में silver skate plate का design rare class में आपको defogger ज़रूर देखने को मिल जाएगा लेकिन rare wiper और washer नहीं मिलता है जो की sx optional से इस variant को differentiate करता है बाकी यह रहा इसका high stock mount light और यह है इसका shark fin antenna इस वाले variant में भी आपको shark fin antenna मिल जाता है और यह रही इसकी overall rare की look अब दोस्तों बात कर लेते इस गाड़ी के dimensions की तो इसका length है 3995 mm इसकी height है 1605 mm इसका width है 1770 mm इसका wheelbase है 2500 mm और इसकी fuel capacity है 45 liters की और इसका ground clearance है वो approximately 192-195 mm है क्योंकि इसका ground clearance का मुझे कोई पका नंबर नहीं मिला प्रोशन में चबी की बात कर तो आपको एक remote की मिल जाएगा और एक normal की मिल जाएगा और इसी में आपको एक flip की भी मिल जाती है बाइदावए यह रहे इसके lock, unlock और यह tailgate release का button तो चलिए दोस्तों अब अंधर चलते और गाड़ी के interiors देखते है आईए तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके interiors की तो black color का dashboard देखने को मिलता है silver inserts के साथ लेकिन इसका जो roof section है वो ivory या sort of whitish color का मिलता है आपको अब दोस्तों बात करते हैं इसके power steering की तो इसमें आपको right side में telephonic and audio controls मिल जाते है और left side में आपको इसके cruise control के buttons मिल जाते है और दोस्तों इसका जो steering wheel है वो सिफ tilt adjustment के साथ आता है लेकिन इसमें कोई telescopic adjustment नहीं आता है बाकि इस variant में भी आपको leather wrap stitching देखने को मिल जाएगी और अगर steering wheel के in hand feel की बात करूँ तो इसका steering wheel काफी जाधा grippy है काफी precise है मुझे इसका steering wheel का feel काफी अच्छा लगा और इस variant में आपको कहीं पे भी soft touch material देखने को नहीं मिलेगा बाकि overall इसके fit and finish और plastic quality काफी जाधा अच्छी है instrument cluster में आपको major difference देखने को मिलेगा SX और SX optional में 20 में आपको speedometer देखने को मिलेगा left side में आपको tachometer देखने को मिलेगा और right side में आपको एक छोटा सा MID display मिलेगा जिसमें आपको distance to MT, temperature of the engine और fuel range बगरा बगरा सब कुछ आपको दिखाएगा भागी दोस्तों SX optional के जैसे आपको कोई air purifier इधर देखने को नहीं मिलता है और यह रहा इसका 6-speed manual transmission, gear knob, glossy finish के साथ अब अगर दोस्तों इसके infotainment system की बात करें तो सेम SX optional जैसा ही 8-inch का touchscreen infotainment system मिल जाता है साथी साथ Archimisk का surround sound और 4 speaker और 2 tweeter मिल जाता है इसमें Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth और टेलीफोन वगरा के सारे features मिल जाते है इसमें आपको even DRBM का भी feature मिल जाते है बस एक जो difference, main difference है वो है इसमें आपको blue link का feature नहीं मिलेगा और automatic climate control AC आपको इस वाले variant में भी देखने को मिल जाएगा with eco coating technology, eco coating technology across all the variants है और यह रहा इसका fan control करने के knob और यह रहा इसका temperature control करने के knob और इस variant में आपको कोई भी wireless charging pad देखने को नहीं मिलेगा जस्ट दो USB port और 12V का charging socket देखने को मिलेगा अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके उस storage spaces की तो इसमें decent amount का एक आप आप glove box मिल जाता है cool glove box है यह और उपर आपको कुछ एक storage space मिल जाएगा साथी साथ इसका जो armrest है उसके नीचे भी आपको एक छोटा storage space मिल जाएगा by the way SX optional की तरह इसका armrest adjust नहीं होता है अब अगर इसके IRVM की बात करें तो SX optional की तरह smart IRVM नहीं मिलता है regular day and night IRVM ही मिलता है और साथी साथ आपको इस गाड़ी में भी मतलब इस variant में भी आपको sunroof देखने को मिल जाएगा जो की एक बहुत अच्छी बात लगी मुझे साथी साथ इस गाड़ी में आपको एक sort of dead pedal भी देखने को मिल जाएगा और ये across all the variants रहेगा अब दोस्तों driver side door की बात कर लेते तो आपको ORVM के controls मिल जाएगे door lock और unlock करने का button मिल जाएगा चारो gate के power windows मिल जाएगे और जो driver side का power window button है वो auto up down feature के साथ आता है और ये रहा आपका speaker unit 1 liter bottle holder का space भी मिल जाता है आपको door pocket में और ये रहा आपका एक छोटा सा twitter और ये silver finished आपका knob मिल जाता है इना door knob और ये रहा पुरा gate का over view तो दोस्तों बात करते हैं अब इसके आड़ी के seats की तो सबसे पहले आपको six way driver adjustable seat मिल जाएगा साथी साथ पूरी black color की fabric आपोस्ट्री मिलती है leatherette आपोस्ट्री आपको सिभ़ SX optional पर मिले गाए adjustable headrest मिल जाते हैं और ये दो आपको cabin lamps मिल जाते हैं अब दोस्तों इस variant के rare door की बात करे तो कोई भी आपको leatherette stitching या leatherette option नहीं मिलता regular plastic ही मिलता इसके handle बाहर पर है और ये रहा एक bottle holder एक speaker और उपर अगर जाएंगे तो आपको ये silver finish door handle knob मिल जाता है अब दोस्तों आपको rare seats की बात करूँ तो rare seat भी आपको black fabric upholstery ही देखने को मिलेगी rare adjustable headrest आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे और ये रहे आपका पूरा kevin का overview by the way और दोस्तों इस वाले variant में आपको beach में कोई armrest नहीं मिलता वो सिर्फ top end SX optional पर ही मिलेगा आपको अगर मैं इस गाड़ी की headroom अगर ही बात करूँ तो काफी सही है इसका headroom का space एक 6 feet का बंदा आराम से बैठ सकता है बाकी legroom भी काफी ठीक ठाक आपको मिल जाता है बस इस गाड़ी में अगर आपको एक seat से दूसरे seat में आना तो उस सूरत हाल आपको थोड़ी बदिक्कत फेस करनी पड़ेगी बागी दोस्तों इस गाड़ी में आपको बीच में एक RAC वेंट दिया जाता है साथी साथ एक 12 वोल का charging socket तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इस गाड़ी के boot space की इसका जो boot space capacity है वो approximately 350 liters का है और इसमें आपको एक boot lamp भी मिल जाता है तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इस गाड़ी के engine specifications के उपर तो आप जो एक वीडियो में देख रहे हैं वो 1396 CC का in-line 4-cylinder U2 CRDI engine है जो कि आपका 90 PS का max power produce करता है 4000 rpm और 220 Nm का max torque produce करता है 1500 से 2750 rpm और यह सिब आपको 6-speed manual transmission में मिलेगा और इसके दो petrol engine आता है 1.2 liter का जो कि आपका Hyundai Grand Iter Nios इनका latest offering और i20 में भी आता है मैं वीडियो के links आपका i-card में छोड़ दूँगा और इनका latest 1 liter का 3-cylinder engine आता है जो कि आपका 120 PS का max power produce करता है 6000 rpm और 130 Nm का max torque produce करता है 1500 से 4000 rpm और तो इसमें आपको 7-speed DCT automatic और 6-speed manual transmission भी मिल जाएगा अब दोस्तों इस variant के specific क्या safety features आपको इस गाड़ी में मिल जाते हैं मैंने ये एक पूरी list बना दिये है इस variant के specific ही तो आप इसको pause करके एक बार पढ़ सकते हैं ओके दोस्तों बात करते हैं इस गाड़ी के on-road prices की तो मैंने सारे variants के on-road prices आपके display के सामने लिग दिये हैं आप इसका screenshot ले सकते हैं बाकी अगर मैं इसके SX diesel variant की बात करूँ तो इसका price है 11,23,722 रुपीज अगर आपको इस ग्याड़ी के बारे में और भी जादा चानना है तो आप किसी भी अपने nearest dealership के पास जा सकते है नहीं तो अगर आप रूड़की में रहते हैं या हरिद्वार में रहते हैं मैं जी शोरों में आके ये वीडियो बना रहा हूँ मैं उसका link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में च्मोड़ दूँगा आप जरू वापे आके चेक कर सकते हैं खीके दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स वीडियो में एक नई गड़ी के साथ मिलूँगा तब तक के लिए नमस्ते कर दो दूँगा ओड़ी के लिए नमस्ते हैं